नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बीवर के बारे में तथा हम जानेंगे बीवर से जुड़े कुछ अन्य रोचक तथ्य। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वैसे बीवर दुनिया के सबसे बड़े कृंतकों में से एक है। बीवर की दो प्रजातियां हैं, अमेरिकी और यूरेशियन। जैसा कि नाम से तात्पर्य है, अमेरिकन बीवर यानी कि उत्तरी अमेरिका में रहते हैं और यूरेशियन यूरोप और एशिया में रहते हैं। दोनों प्रजातियां वुडलैंड क्षेत्र के पास मीठे पानी की झीलें, तालाब, नदियां पसंद करती हैं। व्यापक शिकार और निवास स्थान के नुकसान के कारण बीसवीं शताब्दी में उनकी आबादी में भारी गिरावट आई। यूरोपीय प्रवासियों द्वारा उत्तरी अमेरिका में उपनिवेश स्थापित करने के बाद बीवर की संख्या 60 मिलियन से घटकर 6 से 12 मिलियन हो गई। यह अद्भुत जानवर उन कुछ प्रजातियों में से एक है जो बांध, नहरों और लॉज बनाकर अपने पर्यावरण को फिर से डिजाइन करने और अपनी ज़रूरतों को समायोजित करने में सक्षम है। तो चलिए अब हम जानते हैं कुछ रोचक तथ्य बीवर के बारे में। नर और मादा बीवर बहुत समान दिखाई देते हैं। इनका तीन से चार फीट लंबा शरीर गहरे भूरे मोटे फर से ढका होता है। बीवर का वजन 35 से 60 पाउंड होता है, जबकि मादाएं नर से भारी होती हैं। लंबी और सपाट पूंछ एक फीट लंबी होती है। इसका उपयोग तैराकी और संचार के लिए किया जाता है। पानी की सतह को पूंछ से मारकर बीवर समूह के अन्य सदस्यों को संभावित खतरे के बारे में सचेत करता है। बीवर अर्धजलीय प्रजाति है, जिसका अर्थ है कि वे अपने जीवन का कुछ हिस्सा पानी और कुछ हिस्सा ज़मीन पर बिताते हैं। उनके शरीर को जीवन शैली पानी और ज़मीन दोनों के लिए डिजाइन किया गया है। वाटरप्रूफ फर बीवर को पानी में जमने से रोकता है। उनके वे पैड पैर, पंख और फ्लैट पूंछ के रूप में पैडल के रूप में काम करते हैं, जो सभी मिलकर पानी के माध्यम से कुशल गति प्रदान करते हैं। बीवर पाँच मील प्रति घंटा तैर सकते हैं और हवा के लिए सतह पर वापस लौटे बिना पानी के नीचे पंद्रह मिनट बिता सकते हैं। बीवर की पारदर्शी पलकें होती हैं, अर्थात जो काले चश्मे के रूप में कार्य करती हैं, जो उन्हें पानी के नीचे देखने में मदद करती हैं। बीवर एक निशाचर जानवर है, यानी कि वे शिकार करते हैं और रात में काम करते हैं। बीवर शाकाहारी जानवर है। वे चेरी, मेपल, एस्पेन विभिन्न पौधों की प्रजातियों के पेड़ की छाल खाना पसंद करते हैं। वे पानी के लिली, तालाब के खरपतवार और विभिन्न प्रकार के पत्तों जैसे पौधों को भी खाते हैं। लकड़ी के पौधों की छाल को काटकर बीवर पौधों के विकास को प्रोत्साहित करते हैं। बीवर बड़े बड़े समूहों में रहते हैं, जिन्हें कॉलोनियों कहा जाता है। इनमें माता पिता जोड़े और उनकी संतानों की कुछ पीढ़ियां शामिल हैं। बीवर मोनोगैमस होते हैं, अर्थात कि नर और मादा जीवन भर के लिए साथी होते हैं। बीवर घरों को लॉज कहा जाता है और वे मिट्टी और शाखाओं से बने होते हैं। लॉज तालाब के बीच में छिपे हुए प्रवेश द्वार पानी के साथ स्थित है, जो शिकारियों को उनके संपर्क में आने से रोकता है।
बाँध बीवर की एक और निर्माण कृति है। वे अपने आप को शिकारियों जैसे कोयोटे, भेड़िए, भालू से बचाने के लिए बांधों का उपयोग करते हैं। लॉज के प्रवेश द्वार को रखने के लिए और पानी के नीचे भोजन जमा करने के लिए बाँध के नीचे की ओर से बहने वाला पानी स्वच्छ होता है, जो उन्हें मनुष्यों के लिए भी फ़ायदेमंद बनाता है। बीवर प्रादेशिक जानवर है। वे अपने क्षेत्र को चिन्हित करने के लिए बांधों में शाखाओं और कीचड़ को ढकने के लिए कस्तूरी तेल का उपयोग करते हैं। बीवर की दृष्टि खराब होती है, लेकिन सूंघने और सुनने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। वैसे ऊदबिलाव की उम्र औसतन 16 से 24 साल तक होती है। तो दोस्तों, यह थी बीवर से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें।